हेलो एब्रीवन विल्कम बैक टो आप चैनल तो आज आ गया है एक नए वीडियो के साथ तो यह वीडियो में कोई डेली व्लॉक नहीं होगा तो यह थोड़ा लग वीडियो है जिसमें मैं अपना होम टूर शेयर करने वाली हूँ तो यह तो आपको पता है कि हम लोग बैंगलोर में रहते हैं, 2BH के अपार्टमेंट में, यह सेमी फर्निश्ट अपार्टमेंट है, तो इसमें मैक्सिमम जो भी फर्निचर आप देखेंगे, वो ओनर काई है, हम लोग ने भी, हमारा भी है कुछ-कुछ, तो हम लोग तो जनर काहीए और हमारा भी कुछ-कुछ है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं, यह तो हो लिविग रूम का यह दो टैप का सोफा का सेथ है, यह है और एक यह भी है, पर यह पूड़ा अन्ट ने सेथ दिया है, डाइनिग टेबल, दाइनिक टेबल यह पी टेबल है और यह पुरा से इधर हैं जो कि बंच ऑगएरा यह सब रखता है और यह वह पूरा जो देख है ना तो के संव कईरा यह सब और रहे हैं हमारा हम इसके उपर में जो भी रखा हो है वो सब हमारा और यह पुरा आबीर का खेलने का युचिज आने बैट बॉल के यहां प्रूरा सब कुछ और पूरा हम लोग यह डिटेल में मैं नहीं दिखा रही हो और यह तीवी बगेरा है और यह छोटा सा एक खड़ीदा है क्या बोलते हैं उसको ड्राइड टाइप का जिसमें हमारा यह वाच कीज यह सब चीज है और यह कुछ एरपोड है फिर यह सब है और वस इदर यह तो फूला है यह भी हमारा ही है और यह सब थोड़ा एक क्या होता है सोट पीस टाइप का है और यह अबीर का बुक है तो यह हो गया और उपर यह तो आप देखी रहे है यह बर्ट का है एक उस टाइब के होस्पिटल से दिया था थोड़ा से इधर उदर है और यह वाक्षा लिविंग रूम हो गया तो हमारा दEश टू बेड्रूम एक हल एक कीचन टू बेड्रूम हो गया और एक किचन का डायनिंग स्पेस है जो आपको एक साथ तो फर्स्ट यह जो है इधर एक बेसिल है और यह गेस्ट रूम गेस्ट रूम के बाजो में एक गेस्ट वाश्रूम है तो यह वाश्रूम और बगर नहीं खोल के नहीं तिखा रहे है और यह गेस्ट रूम है एक छोटा सा छोटा भी नहीं है ठीक है गेस्ट रूम है तो इस तो आप में यह जो अलमीरा है यह स्टील का अलमीरा है यह भी ओनर काई है और यह आप एक बेड़ है और यह तो एक विंडो अगएरा होगा यह पूरा जो है सेमी फ़र्निष्ट यह हमेशा यह हर एक अपार्टमेंट में आपको बैंगलोर में देखने को मिलेगा कि ऐसा आयब्ग है और या बीड का कुछ अच्छा हाला कपरा है और यह मेरा कुछ बैग है और कुछ नहीं हा具 कि उपर उतना स्पेस नहीं है क्यों कि उ सुक्य है यह भबाट बड़ा प्रावली यह चींड आ वाक पास कि लिए बस इतना ही है देठीर और एक मिरला-पिर मिरेर में याबीड का ही पुड़ा है यहां पे उसका तेल वगएरा क्रीम शैंपू पाउडर यह सब है और यह कुछ नहीं है इधर गेस्ट्रों में हम लोग उतना कुछ सामान नहीं रखते क्योंकि बहुत सारे गेस्ट्रों आते रहते आप देखे होंगे और इधर एक थैसे हां सबल्हा है यह सित अपने देखर गेस्ट्रों हो गेंस्ट्रों मसंटर को मसंटर है जैसा को यह दम फंप्लेम यहां में असस्का पिर स्टोरेच कपड़र चेंड और इसके साथ पिर इमयरल का पुड़ा एक सेट भखते, हер उत्या, नेकश हमीः यह हो वाश्रूम है और एटाच वैलकनी भी है यह पुरा मस्टर बेड्रूम का है पुरा तो जिसमें आभीड का यह सब खिलोना वगेरा भी रखे है यह पुरा खिलोना वगेरा भी है उसका टाइनिंग टेबिल जब छोटे में खड़ीदा था वो सब भी है और इधर अलमीरा में हमारा मेंली सब कपड़ा वगेरा है और इधर भी बहुत सारा कपड़ा है ओंर जाल-षा, इधर में और एक चोटा छोटा सा ड्याइक है जिसमें आभीड का पुड़ा ड्रेस है ड्रेस माह पूँल जाता है वह सब का ड्रेस भड़ का ड्रेस ऑट पंड सब की चार्ड यह उसका ड्यापर वाइप सब है तो यह भी एक मीरर दिया है मीरर के साथ एक नीचे स्टोडेज है सब आपको दिखाते हैं एक सब्सक्राइबर में हमारे इसमें पूछा था कि एक डिस इंटर्विल टूर देने के लिए तो वह भी इंख्लूड हो गया इसमें तो उपर पुरा मेडिसिन का है हमारा है आभीर परफ्यूम का है इधर कुछ बाम वगेरा है और इधर डियोट्रेंट है पावडर से यहां पर मेरा अभीर का एक वह रैश का बाम है मेरा वह पुछ फेस मास्क का है यह है और यह पूरा बोडी लोशन संस्क्रीम मेरा उतना कुछ है नहीं इधर मेकप का सिफ क्रीम है बिंदी का लिक्विड और यह क्रीम है नॉर्मल मॉस्टरईजर फेस क्रीम है और यह नेल पॉलिस रीवुवर और यह नीचे मेरे कुछ बिंदी है यह कुछ बैंड वगरळा है क्लीपस है इधर कुछ thumbnail polish है मेरा कुछ lip balm है lipstick है बस इतना ही कुछ है और इदर COM stand है और इधर भी कुछ clip है अभी नीचे देखते हैं नीचे कुछ है समन यह वह है क्या बोलते है यह आपका वो है क्या बोलते है उसको मसाज हेट मसाज का यह ऐसा गूमते है यह हो गया आपका इसके साथ यहां पर थर्मोमीटर है कुछ नाया कंगी है मेरा काजल है और यह एक शीट मास्क है यहां पर मेरे मेल पॉलिश है यहां पर मेरा लेंस है सब यह कुछ बैग में पूराना कुछ है यह पेंड़ाइब अगेरा है यह एक बोक्स है जिसमें मेरा संगलास है एक कुम कुम का नाया जो है वो है पिर ये बैंडेज यह हो गया और यह वाला मेली जो मेरे यारिंग्स जेकलेस यह सब है इधा है जो आटिफिशियल जो यह लड़ी सकते हैं बस इत्ता ही है मेरे प्रेसिंटेबिल का देंकल सब करा है देखिए आब इरको देखिए यह भी दिखा रहे है और यहाँ पे है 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 हो गया है एक पर्ल कार्ट सेट जो मुझे शादी में मिला था आए अ बाता बेब्रूंग भी हो गया है इतर यह लिविं रूम हो गया है और यह हमारा किचन कम डाइनिंग स्पेस है तो इसमें एक छोटा सा डाइनिंग तेविल है यह भी हमारा है चेर्स भी हमारा है और यह किचन का इसमें इधर सब चीनी चाई नून नमक तेल वागरा है इसलिए नमक तेल कॉफी टी शुगर यह सब है और यह सेरेलक वगएरा है हनी है घी है और यह हमारा पूरा कप का सेट है इधर सब वो क्याई वो दो चामज वगएरा रखने के लिए है यह एक पानी गड़म पढ़ने का जो है वो है यह इंडेक्शन ओवन है स्टोब है इधा तो हमारा खाना बढ़ा के रखा है और यह एक बरतन धोके इधा रखने के लिए है इतने है और यह पुरे तो सिलिंडर वागेरा है इसमें सबाटा चावल यह सब रखते है इसमें उतना कुछ खात नहीं है तो यहां पे ग्लास दखे होए है और इधर में कुछ पासाले बगएरा है फिर मिक्सी है बड़े-बड़े कड़ाई बगएरा है और यहां पे आलू प्याज यह सब का एक रखा हुआ है और इधर में पुरा बिस्केट पास्ता यह सब ही है तरम मतला का सब कुछ है और यह जो आशन मेशीन है तो इसके उपर फूट्स भागेडा थोड़ा रखा हुआ है और यह कुछ अलग सा टेम्पेल रूम नहीं है तो एक ऐसा स्टोरेज रूम है उपर मंदी रखा है और फूजा का जो भी सामान है वो सब रखा हुआ है और यह तो फ्रीज है आपको स्टोर्रूम भी दिखा देत स्टोर्रूम मतलब ऐसा स्टोरेज का है जो हम लोग मंदी जो सबून करते हैं वो सब का इसा बिस्केट मसाले चाय साबून यह सब है तो अभी इतना ही हो गया हमारा होम टूर तो आप कमेंट सेक्शन ने बताएए कैसा लगा अगर अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर और स Thank you, bye